ഫുൾ എ പ്ലസിലേക്കുള്ള വഴി ഇനി തനിയെ തുറക്കാം. Subscribe to the ENCLAPS channel, ring the bell button and open success. It's that easy.
नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सब? खुश हैं ना? बसंत मेरे गांव का इस लेख का शेष भाग पढ़ें। बसंत की गुनगुनाती धूप जब दोपहर में तपाने लगती है, तब हिमालय शिखरों पर बुरास के फूल पहाड़ों पर शानदार लालिमा बिछा देते हैं। बुरास के फूल लाल रंग के होते हैं और दिखने में बहुत सुंदर होते हैं। मकर संक्रांति से तपता सूरज नंदा पर्वत से चौखंबा पर्वत की ओर बढ़ने लगता है। इस समय हिमालय के ऊपर बर्फ ताप के कारण पिघलना शुरू होता है और गंगा में पानी की धारा तेज हो जाती है। बच्चों, ठंड के मौसम में निचले इलाकों में उतरे पशुचारक अपने घरों को लौटने लगते हैं। महीनों तक फैले चरागाहों, घने जंगलों और अनजान बस्तियों में भटकने के बाद अपने घर वापस आते हैं। इसकी खुशी में जो लोग गाते हैं, नाचते हैं और इस प्रकार खुशी का माहौल बनता है। पशुचारकों के साथ उनकी भेड़, बकरियां, घोड़े, खच्चर और कुत्ते भी होते हैं। रास्ते में आने वाले गांव से उनका लेन देन भी होता रहता है। वह जानवरों के साथ साथ कीड़ा जड़ी, करण और चुरू जैसी दुर्लभ हिमालयी जड़ी व औषधियां भी बेचते हैं। इन पशुचारकों का रिश्ता गांव वालों के साथ सदियों पुराना होता है, इसलिए पूरी कीमत उसी वक्त चुकानी नहीं पड़ती। जब बर्फीली मौसम में पशुचारण निचले इलाकों में जाते हैं, तब वह अपनी पुरानी वसूली भी कर लेते हैं। मजे की बात तो ये है कि नगद उधार के आंकड़े कहीं भी दर्ज नहीं होते। आपसी विश्वास के नाम पर यह लेन देन सालों से चली आ रही है। बच्चों, एक विश्लेषणात्मक प्रश्न पर ध्यान दें। आपसी विश्वास के दम पर वर्षों से यहाँ ये लेन देन चल रहा है। यहाँ गांव वालों की कौन सी विशेषता प्रकट होती है? यहाँ गांव वालों की सच्चाई और सादगी प्रकट होती है। वे आपस में विश्वास रखते हैं, इसलिए लेन देन के मामले को कहीं भी दर्ज करने की जरूरत नहीं हुई।
आगे बढ़े। पशु चारकों के समूह गुजर जाते हैं, तब गांव की जड़ में बहती गंगा से सटकर बनी सर्पीली सड़क पर हलचल बढ़ जाती है। बद्रीनाथ, केदारनाथ और यमुनोत्री की ओर आने वाले पैदल यात्री इन रास्तों से चलते दिखाई देते हैं। सुदूर दक्षिण से आने वाली महात्मा कई बार हमारे गांव तक आ जाते हैं। बच्चों, यहाँ पर श्री शंकराचार्य के बारे में बताया है, जिनका जन्म केरल राज्य के पालक्काड में हुआ है। आचार्य जी ने उत्तराखंड तक पैदल चलकर केदारनाथ की स्थापना की थी। उनके हाथ में एक तारा हुआ करता था। वह संगीत के धुन में भजन गाते थे। ध्यान देने की बात यह है कि बद्रीनाथ और केदारनाथ के मुख्य पुजारी आज भी दक्षिण भारत से ही नियुक्त होते हैं। लेख का ये भाग समझ आया। शेष भाग हम अगली कक्षा में चर्चा करेंगे। शुभ दिन, धन्यवाद।
മൂന്ന് ലക്ഷത്തിലേറെ വരുന്ന ചോദ്യോത്തരങ്ങൾ ഏറ്റവും കുറഞ്ഞ ചിലവിൽ സ്വന്തമാക്കുവാൻ ഉടൻ തന്നെ ഡൗൺലോഡ് ചെയ്യൂ ENCLAPS the learning app.